आप देखेंगे कि सूडान में गरह योद्ध छिड़ा हुआ है और यसे में आप देखेंगे वहाँ जो भारतिये रह रहे थे उन्हें सुरक्षित निकालने के लिए भारत सरकार की तरफ से आपरेशन कावेरी चलाया जा रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि लगभग तीन हजार के करेब भारतिये वहाँ बने हुए हैं और देखेंगे जब भी कोई देश इस कारण से चर्चा में रहता है किसी भी कारण से तो उस देश के बारे में एक सामाज जानकारी अपने पास र बना हुआ है जब भी कोई देश किसी कारण से चर्चा में बना हुआ है उसके बारे में जरूर याद रखा करिएगा, और एक बार आप देखे लिएजे, यह हमारी प्यारी पितवी है, ACA में आप देखेंगे यह हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप जाईए अफी का महादीब में, यहाँ आप लोगों को सूडान देखने को मिलेगा, यह है सूडान, इसकी राध्धानी खारतूम देखने को मिलेगी आप लोगों को, और यह आप देखेंगे कि पूर्वुत्तर अफी का में एक देश है, और यह आप लोगों देखेंगे कि इस से लगे हुए देशों की देखें, तो इमिस हो गया, लीबिया हो गया, चाड हो गया, मद्य अफी की गड़राज, दच्छडी सूडान, इतोफिया, इरीटिया, और यह आप देखेंगे यहाँ लाल सागर लगा हुआ है, क्या? लाल प्रेकों को बापस लाने ही तो भारत की निकासी प्रियास का एक कोड नेम रखा गया है, क्या है? कोड नेम है, आप लोगों से डारेक्ट कुश्चन्स अगर पूँचे, कि भारतियों को सूडान से निकालने के लिए कौन सा ओपरेशन जारी किया गया था, कौन सा कावेरी, या आप लोगों से इस तरह का कुश्चेंस पूँच ले, कि ऑपरेशन कावेरी का संबंद किससे संबंदित है? तो आप देखेंगे, यह सूडान से भारतियों को निकालने से संबंदित. और इस ऑपरेशन में भारतिये नोसेना के आई एनस सुमेधा, एक 1200 भारती नागरिक हैं जिन में से आप देखे 1200 भारतीयों का समधाय उहां पर बसा हुआ है काम करने के लिए आप देखें नौकरे के लिए लोग जाते रहते हैं तो देख लिए सूडान आपको दिखाई दे रहा है लाज सागर से इसकी सीमा लगी हुई है सूडान में वर्तम और इसके कारण सेना और पिदर्सन कारियों की बीच एक समझोता हुआ और जिसके तहट 2023 के अंत में सूडान में चुनाओ को नेतित करने के लिए संप्रभूता परिशद नामा के एक सक्ती साज्या करन निकाय की स्थापना की गए हाला कि सेना ने एक्टूबर 2021 में आप देखेंगे कि जो अफगानिस्तान है वहां भी आप देखें तालिबानों के ने कपज़ा कर लिया है और सेना और आर सेप की बीच तनाओ की बात करें तो 2021 के तक्ता पलट की तुरंद बाद दो सेन एक सेप और एक है अर्ध सेनिक आर एसेप जनलों की बीच सत्ता घर छेड़ गया यानि की कपज़े को लेकर और जिससे चुनाओं में संक्रमण की योजना बादित हो गई और इस राजनितिक परिवतन के लिए दिसंबर 2021 में एक पैरमभिक सौधा किया गया था लेकिन समय साजनी और सुरक्षा छित्रों के सुधारों पर आसहमती के पारी से सक्त बलों के साथ अर्थनिक रेफिट सपोर्ड सपोर्ड फोस के एकिकरन पर बादचीत में बाधा उत्पन हुई है और संसादनों के नियंतर और आरेसेप के एकिकरन को लेकर तनाव बढ़ गया है और जिसके कारण जटपें भी हुई है इस बात पर आसहमती थी की एक 10,000 सेनिकों की मजबूत RSF के को सेना में कैसे एकिकर किया जाए और किस प्राधी करण को उस पिकरिया की देख़रेक की जिम्मेदारी दी जानी चाहिए इसके इलाबा आप देखें दगालो RSF जनरल एकी करण में 10 बरस की देरी करना चाहते थे लेकिन सेना का दावा था कि यह अंगले 2 बरसों में होना चाहिए आप देखें रेपेड सपोर्ट पोस क्या है यह सपोर्ट पोस RSF क्या है RSF एक समू है यह जन्जा वीड रक्षा की उद्धाओं से विक्सित हुआ है और जिसमें आप देखें 2000 की दसक में चाड की सीमा के समीव पश्मी सुडान की दारफुर छेत की संगरस में भागेदारी की और समय के साथ रक्षा की उद्धाओं की संख्या बड़ी और 2013 में इसमें RSF में सामिल हो गी और जिसमें जिनका विसिस रूप से सीमा रक्षकों की रूम में इस्तिमाल किया गया है और RSF और सुडानी सेना ने साउधी एवं अमीराती बलों के साथ लडने ही तु 2015 में यमन में सेनिकों को तैनात करना सुरू कर दिया था RSF को दारफुर की छेत के अलाबा दच्छिड कोडो फंड और विलू नाइल जैसी जगहों पर भेजा गया था जहां उस पर माना उधिकारों के उलगन का आरोब भी लगाया गया था या आप देखेंगे वो है 2015 की एक रिपोर्ट में हीवन राइट्स पोच ने अपने बलों को दयाहीन पुरुस के रोब में वर्डित किया था और वर्टमान संकट का परिडाम देखें तो लोकतांतरिक परिवर्टन के लिए चुनोती है सेना और आरेसेप की बीच लड़ाई में सूडान की लोकतंत में संकमण को और अधिक कठिन बना दिया है और यहनवान लगाया गया है कि जगडा व्यापक संगर्स में बदल सकता है और देश के पतन का कारण भी बन सकता है आर्थिक संकट की बात हो रही है अती मुद्राज फीती और भारी मातरा में विदेशी रेड के कारण सूडान की अर्दवस्ता संकट का सामना कर रही है और हम दोग सरकार को हटाने के बाद अन्य देशों से अर्वों डॉलर की साहता और रेड रहात पर रोक लगा दी गई है और पड़ोसी देशों में असान थी तो सूडान की साथ अन्य देशों से निकटता के कारण यह संगर्स वहाँ पहल सकता है और चेत में आज तिरता उत्पन कर सकता है चाड एवं दच्छन सूडान विसिस रूप से संबेदन सील हैं यदि लड़ाई जारी रही तो इस्तिती बड़े बाहरी हाथ से चेप का कारण भी बन सकती है और सूडान के संगर्स ग्रस चेत्रों से सरडार्थी पहली ही चाड आज चुके हैं अब आप दिखें जिस देश में लड़ाई होगी तो वहां से नांगरिक छोड़ कर उस देश को भागने की दूसरे देशों में जाने की कौसिस करते हैं अगर यही हम लोग भारत और सूडान के संबंद की बात करें तो सूडान का हमारे लिए सामरिक महत्त है सूडान पूरोत्तर अफीका में इस्ते थे और तीसरा सबसे बड़ा अफीकी राष्ट है लाल सागर पर अपनी रणनेतिक आवस्तिती नील नदीब तक पहुंच सौनी की विसाल भंडाल और किसी चमता की करण अपने पड़ोसी देशों, खाडी देशों, रूस अत्वा पश्मी देशों सहित बाहरी सक्तियों के लिए आकरसंका कैंद भी रहा है और आप देखें दुई पक्षी परियोजनाएं, तो इस ने बर्स 2021 में सूडान में उड़जा, परिवहन और किसी विवसायल उद्योग जैसे छेत्रों में 612 मिलियन अमेरिकी डॉलर के रियायती रेट के माद्यम से 49 दुई पक्षी परियोजनाओं को पहले ही लागू कर दिया था, एक आप देखें जुबा सांती समझोते का समर्थन, भारत ने एक संकुमर कालीन सरकार बनाने के सूडान के प्रयासों का समर्थन किया, और अक्टूबर 2020 में सरकात द्वारा हस्ताक चरित जुबा सांती समझोते का भी समर्थन किया था भारत ने, चार सायुक्त बारत ने बारत के लिए बाहर रूप से ससक्त सहयता पिदान कर और 1200 कर्मियों के साथ नांगरेक सचा के लिए एक राष्टी योगना का भी समर्थन किया था भारत ने भारती तक्नीक और आर्थिक सहयोग के तहट भारत ने चमता निर्माण के लिए सूडान को 296 विटी पूर्ती सहयत मानविय सहायता भी हम लोगने से देती दूवी पक्षी ये ब्यापर की एकर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इन वर्सों में भारत व सूडान की भी दूवी पक्षी है ब्यापर वर्स 2005-06 के 327.27 मिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2018-19 में 1663 यान की बढ़ा है सूडान और दक्षिड सूडान में भारत का निवेस मौटे तोर पर तीन अरब अमेरिकी डॉलर का था और जिसमें ऐसे 2.4 अरब अमेरिकी डॉलर पैटॉलियम चित सारविजिक चित के उकरम ओ एन जीसी विदेश में निवेस किया गया था इसमें और इसलिए हम देख रहें कि सूडान हमारे लिए काफी महत्पूर है भारत दवाला चलाएगे निकासी अभी हान कुछ और भी है आप लोगों को बताया ना कि कई देशों में आप देखी अभी रूस और युकरेन में जो यह उद्ध हुआ उसमें भी हमारे भारतियों लोगों ने ऑपरेशन क्या चलाया था गंगा चलाया था इस तरह कि सभी ऑपरेशन के बारे में आप लोग याद रखेगा ऑपरेशन गंगा 2022 में चलाये गया था और यह बर्तमार में युकरेन में सभी भारतियों नंगरेकों को बापस लाने के लिए एक निकासी मिसन है और रूसी सेना द्वारा हमलों की सेंखलाफ सुरू करने के बाद युकरेन में युद्ध पिछडने के साथ ही बरतमान में रूस और युकरेन की भी तनाव बढ़ गया है और वहाँ अभी भी युद्ध चल रहा है। समय ऑपरेशन गंगा चलाए गया था, ऑपरेशन देवी सक्ति कब चलाए गया था, जब आप देखेंगे जो अफगानिस्तान है ना, यह है अफगानिस्तान, हमारे लद्धाग बाले हिससे की सीमा लगती है, यहां से भारतियों को निकालने के लिए क्या, कौनसा ऑपरेशन देवी सक्ति चलाए गया था, बंदे भारत, 2020 में चलाए गया था, कुरोना वायरस के कारण बैस्विक यात्रा पर पृतिवंध होने के बाद के कारन विदेश में फशे भारति नागरेकों को बापस लाने के लिए, बंदे भारत, मिसन चलाए गया था, और यहSeन के तहई क एक और operation, operation समुद्र सेतु 2020 में चलाय गया था, एक COVID-19 महावारी के दौरन भारती नागरेकों को विदेशों से घर बापस लाने के राष्टी प्रयास के हिस्ते के रूम में एक नौसेनिक अभ्यास था ये, और इसके तहट आप देखे, 3992 भारती नागरेकों को समुद्र के दिरास्ते मातभूमी में सफलता पूर्वग बापस लाय गया था, भारती नागरेकों के जहां चलास्तु लेंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक, एरावद, सारदुल, मगर लेंडिंग सिप, टैंक ने इस operation में भाग लिया था, जो 55 दिनों तक चला था और इसमें आप देख हवाई अड़े पर, तथा मद्ध ब्रूसेल्स में माल भीक मेट्रो इस्टेशन पर एक आतंकी हमले में की चपेट में आ गया था, और इसके तहट येट एरवेस की फिलाइट से 28 कुरू मेंबर सहित समेत कोल 242 भारतियों को भारत लाय गया था, ओपरेशन राहत 2015 में चला से लगबग 5600 लोगों को निकाला था, ओपरेशन मैत्री ये 2015 में चलाए गया था, बर्स 2015 में नेपाल में आये भूकम की बचा और रहत अभियान की रूम में ओपरेशन मैत्री का संचालन भारत सरकार और भारती से सक्तवलों द्वारा किया गया था, सेना बायु सेना की सय उपरेशन सुरक्षित घर भापसी 2011 का है, संगल गरस्त लीबिया में फसे भारती नागरेकों को बापस लानी के लिए भारत ने उपरेशन घर भापसी शुरू की थी, उपरेशन के थहत आप देखें भारत ने 15400 भारती ये नागरेकों को निकाला, इस उपरेशन में लग operation सुकूर शुरू कर वहाँ फसे अपने नागरेकों को बचा है और जैसे अब बेरूत से लिफ्ट के नाम से जाने जाता है या डन करक निकासी की बाद से सबसे बड़ा नौ से नेक बचाओ भियान है और task force ने 19 जुलाई और 1 अगस्त 2006 बीच कुछ नैपाली और स्रिलंकाई नागरेकों को सहित लगबग 2280 लोगों को निकाला था फिर आप देखें कुवेट इयर लिफ्ट ये 1990 का है और इसमें आप देखें बर्स 1990 में जब 700 टैंकों से लेस एक लाग कितना एक लाग एराकी सैनिकों ने कुवेट पर हमला किया था तब साही और अतिविस्ष्ट ब भारत नेकासी अभियान शुरू किया थे जिसमें आप देखें एक लाग सब्तर हजार से अधिक भारतियों को ये लिफ्ट किया गया था और भापर भारत बापस लाए गया था तो ये ऑपरेल संस हैं और सूडान की बात हो गई और मुझे लगता है कि इस टॉपिक से अग आप लोग उनका जवाब दे पाएंगे ठीक है और किसी टॉपिक के वारे में बात करनी हुआ अगर है तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं